कॉंग्रेस के कद्दावर नेता और चुरहट विधान सभा से प्रत्याशी अजै सिंग राहुल भाईया ने कॉंग्रेस की सरकार बनने का दावा करते हुए कहा है कि भारती जंता पार्टी ने विंधे के साथ हमेशा सौतेला व्याभार किया है यही भाजपा की हार का सबसे बड़ा कारण है पूरे प्रदेश में बदलाब की बयार है कॉंग्रेस उमीज से ज्यादा सीटे जीत रही है आपको बता दे कि अजै सिंग राहुल भाईया ने खुदे चुनाव में कॉंग्रेस की जीत के लिए खूब मेहनत की है और उन्हें शेतर में लगतार अपार ज समर्थन मिलता रहा है कॉंग्रेस के कद्दावर निता और चुरहट से कॉंग्रेस प्रत्यार श्री अजै सिंग राहुल भीया ने जीत का दावा करते हुए कहा कि चुनाव नतीजा अच्छा रहेगा पिछले बार की तुलना में नतीजा और भी अच्छा आएगा मैं कोई सीट का नंबर नहीं बता रहा पर उम्मीद से ज्यादा सीटे कॉंग्रेस जीतेगी प्रदेश में बदलाव की बयार है भारती जन्ता पार्टी ने विंध के साथ सौतेला व्याभार किया और यही उसकी हार का मुख्य कारण है देखे यह अच्छा रहेगा पिछली जफ़े के तुलना में बहुत ही अच्छा रहेगा अब एक्जैक्ट फिगर बताना आज उचित नहीं है लेकिन उम्मीद से ज्यादा है बदलाव की भी वो है और एक भावना है कि भारती जन्ता पार्टी ने विंध के साथ सोतेला व काली थी वो आग सुलक गई और चुनाव में उसका नतीजा देखने को मिलेगा कॉंग्रिस भाजपा के अलावा और भी कई दल चुनावी मैदान में हैं जिन्हें किंग मेकर की भूमिका में भी देखा जा रहा है अब इस पर कॉंग्रिस निता आजे सिंग राहुल भीया ने बड़ा वयान देते हुए कहा है कि छोटे दलों का कोई खाज प्रभाव नहीं होगा गल्ती से मातर एक सीट बसपा जीज सकती है किसी और दल को कुछ भी हासिल नहीं होने वाला आजे सिंग राहुल भीया ने कहा कि जिसकी सरकार होती है अधीकारी उसी का बिल्ला लगाए रहते हैं भले ही कुछ सरकारी करमचारियों ने भारती जन्ता पार्टी के लिए काम किया हो चुनाब में पर सरकारी करमचारियों का ज्यादा वोट कॉंग्रेस की तरफ ही गया है अजे सिंग राहुल भाया ने कॉंग्रेस की जीत का दावा करते हुए कहा कि प्रदेश में कॉंग्रेस को बहुमत मिलने जा रहा है भारती जन्ता पार्टी सोच रही होगी कि लाडली बहना योजना का उसको दस प्रतीशत लाब होगा तो मैं कहता हूँ कि उसका केबल दो प्रतीशत ही असर पड़ेगा लेकिन ओल्ड पैंशन स्कीम का भी उतना ही असर पड़ने वाला है चुनाब में बदलाब की बयार हर जगे पर देखने को मिली है अब सीटे जो जितने जादा आकलंड किया हूँ बता सकते हैं लेकिन कॉंग्रिस पार्टी को स्पश्ट बहुमत मिलेगा लाडली बहना का फायदा भारती जन्ता पार्टी यदि सोच रही हो कि दस प्रतिशत तो मैं माफिक के साथ कहता हूँ कि दी दो प्रतिशत उसका फड़ेगा लेकिन ओल्ड पेंशन स्कीम का उसका बराबरी है तो दोनों मिलाके क्रोस आउट हो जाता हैं बाकी बदलाव की एक नहर थी वो सब जहर देखने को मिली है आप देख रहे हैं दखल न्यूल